Hello everyone, welcome to Adda247, myself Gaurav Singh. So guys, finally जिसका वेट कर रहे थे हम लोग, HAL का कंप्लीट नोटिफिकेशन आज आ चुका है। आप उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके देख सकते हैं जो नोटिफिकेशन है। लेट्स सी इस नोटिफिकेशंस में कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में क्या क्वालिफिकेशंस होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है और एज क्राइटेरिया क्या होगा, इन सभी के बारे में डिटेल डिस्कशन करते हैं। गाइस देख सकते हैं hindustan aeronautics limited की वैकेंसीज है। आपको मैं पहले भी बता चुका हूं कि ये दो सेगमेंट में वैकेंसीज है, एक है डिजाइन ट्रेनिंग में, ठीक है, दूसरा है मैनेजमेंट ट्रेनिंग में। दोनों में ही एलिजिबल होंगे आप, ठीक है ना, दोनों ही eligible, design trainee and management trainee, DT and MT। बात करेंगे तो एरोनॉटिकल्स की 9 है, डिजाइन ट्रेनिंग में इलेक्ट्रिकल की टोटल 12 है, इलेक्ट्रॉनिक्स की 44 है और मैकेनिकल की 30 है total vacancy in design training में, ठीक है। अगर मैं मैनेजमेंट ट्रेनिंग की बात करूं टेक्निकल में तो कंप्यूटर साइंस 23, इलेक्ट्रिकल 16, इलेक्ट्रॉनिक्स 13 एंड मैकेनिकल 30। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो ये दोनों ही एलिजिबल होते हैं बच्चे, आप दोनों ही फिल कर सकते हो, ठीक है। तो this is what branch wise design training and management training में ब्रांचेस वाइज आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, प्रोडक्शंस में भी है, मेटलर्जी में भी वैकेंसीज है। गाइस अगर हम बात करें आगे कि कौन-कौन से ब्रांच एलिजिबल होते हैं, मैनेजमेंट ट्रेनिंग में electrical, electronics, mechanical, production eligible है, ठीक है ना, कंप्यूटर साइंस है, मेटलर्जी है, ये सारे ब्रांच एलिजिबल है। ब्रांच वाइज वैकेंसी दिखा दिया गया है जो अभी हमने डिस्कस किया आपके सामने, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं डिजाइन ट्रेनिंग में aeronautical, electrical, electronics and mechanical, तो ध्यान दीजिएगा ये अलाइड ब्रांच होता है। एरोनॉटिकल में एरोनॉटिकल, aerospace, इलेक्ट्रिकल में electrical, electronics and communications, electronics में electronics communications, applied electronics, mechanical में mechanical, mechanical industrial, mechanical and production engineering eligible है यहाँ पर। उसी तरीके से इलेक्ट्रिकल, ये सारे अलाइड ब्रांच है, आप अपने अलाइड ब्रांच के अगर हैं तो आप उसके अकाउंट चेक कर सकते हैं, ठीक है। लेट्स सी अगर हम बात करें तो <clears throat> कंप्यूटर साइंस भी है, मेटलर्जी भी है, ध्यान दीजिएगा। सबसे बड़ी बात तो गाइज ये है कि यहां पर अगर आप देखोगे लेट्स सी कि आपको बीटेक परसेंटेज जो चाहिए, BTech percentage general category, OBC और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए अगर आप किसी भी ब्रांच के हैं तो आपको 70% एग्रीगेट चाहिए। यहां पर एग्रीगेट परसेंटेज मार्क्स है, ध्यान रखिए this is the aggregate percentage of marks, ठीक है। और आपका अगर एज क्राइटेरिया, सॉरी, अगर आप इसमें कैटेगरीज में एस सी, एस टी और कैटेगरीज में है तो आपको 60% चाहिए, चाहे आप मैकेनिकल के, सिविल के, इलेक्ट्रिकल के, इलेक्ट्रॉनिक्स के, किसी के भी हो तो आप उसके अकॉर्डिंग आपको मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन ध्यान रखिएगा। This marks is actually aggregated percentage marks, ध्यान दीजिएगा एग्रीगेटेड परसेंटेज मार्क्स है, आपको 70% चाहिए ही चाहिए डिग्री में, राइट। तो गाइस अगर हम आगे बढ़े, यहां पर बात करें चीजों को, तो ध्यान दीजिएगा these are electrical, electronics, mechanical, computer science, इन सभी के लिए 70% अगर आपका कैटेगरीज में है तो एज, सॉरी रिलैक्सेशन है 60% मार्क्स। ये तो आपके बीटेक मार्क्स परसेंटेज चाहिए, एग्रीगेट 70%, अगर कैटेगरीज में है तो 60% चाहिए।
ठीक है ना। अगर मैं बात करूं कि एज क्राइटेरिया क्या होगा, तो गाइस एज क्राइटेरिया आपका 28 साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए। कब होना चाहिए? 22 अगस्त तक से, मतलब लास्ट जो है क्रूशियल डेट है वो 22 अगस्त 2023 रखा गया है। तो 28 ईयर किसके लिए है? अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए। ओबीसी, एससी, एसटी में एज रिलैक्सेशन होगा as per the norms of government of India. ठीक है, चलिए तो ध्यान रखिएगा एज क्राइटेरिया है। आगे अगर हम बात करें एज क्राइटेरिया का कि क्या एप्लीकेशन फी कितना है, तो ध्यान रखिएगा 500 एप्लीकेशन फी है, ठीक है ना, अप्लाई करने के लिए लगा गया है, ठीक है ना। फी एक बार पे करने का रिफंडेबल नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखा जाए। And candidate belong S C S T PWD internal candidate आज एग्जाम्प्टेड, उसके लिए जरूरी नहीं होगा। मतलब अगर आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, ईडब्ल्यूएस है, उनके लिए 500 का फीस है। अगर आप एससी, एसटी, पीडब्ल्यू कैंडिडेट है या इंटरनल कैंडिडेट है तो आपके लिए कोई फी अप्लाई नहीं होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रोसीजर आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और HAL के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आज से लिंक एक्टिव हो गया, आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा आज से लिंक, लिंक एक्टिव है, मतलब अगर आप देखोगे सेकेंड अगस्त है आज और लास्ट कितना है 22 अगस्त है, मतलब 22 अगस्त से पहले पहले और 22 अगस्त तक लास्ट डेट है, आपको अप्लाई कर लेना है, ठीक है। चलिए ये प्रोसीजर है, आप यहाँ पर देखेंगे कैसे प्रोसीजर है, तो आप यहाँ पर जाके चेक कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, सबसे बड़ी बात कि selection procedure complete all India selection test होगा, मतलब ये सेपरेट पेपर होगा, इसके लिए आपको एक एग्जाम देना पड़ेगा। मतलब सिलेक्शन होगा, एग्जामिनेशन होगा, टेस्ट होगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। मतलब अगर आप देखोगे टेस्ट में क्वालिफाई करने के बाद then you have to perform their interview, उसके आपको इंटरव्यू लेना आपको देना पड़ेगा। लेट्स सी अगर हम आगे बात करें कि ये केस टाइप का होगा, तो यहां पर अगर आप देख सकते हो टेस्ट में टू एंड हाफ ड्यूरेशंस का होगा। मतलब अगर आप टेस्ट देखोगे तो टेस्ट 150 मिनट्स के होंगे, 150 मिनट के होंगे, ढाई घंटे के होंगे। अ, अगर आप देखोगे ढाई घंटे के होंगे और आपके कितने क्वेश्चंस होंगे यहाँ पे, अगर आप देखोगे पार्ट वन पार्ट टू करके क्वेश्चंस होगा। पार्ट वन में कंसिस्ट ऑफ 20 एमसीक्यूज होंगे जिसमें जनरल अवेयरनेस होगा। पार्ट टू होगा 40 इंग्लिश क्वेश्चंस होंगे एंड रीजनिंग के क्वेश्चंस होंगे। पार्ट थर्ड में consist of 100 MCQ concern discipline. Total कितने हो गए, 160 क्वेश्चंस होंगे। अगर आप देखोगे टोटल कितने क्वेश्चंस होंगे, ध्यान रखिएगा 160 क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से आप 100 जो क्वेश्चंस होंगे वो आपका डिसिप्लिन्स के होगा। मतलब आप मैकेनिकल के हैं, इलेक्ट्रिकल के हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं, कंप्यूटर साइंस के हैं, उसके अकॉर्डिंग होगा। और 20 जो क्वेश्चंस होंगे इसमें आपका 20 क्वेश्चंस होगा जनरल अवेयरनेस है, 40 क्वेश्चन आपके इंग्लिश और रीजनिंग के होंगे। मतलब 100 क्वेश्चन टेक्निकल प्योर और 60 क्वेश्चन नॉन टेक्निकल प्योर और ढाई घंटे का टाइम होगा। This is the pattern of test का पैटर्न है। ध्यान दीजिएगा शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को आपको <clears throat> कंप्यूटर ऑनलाइन टेस्ट जो होगा, interview and basis of online test marks जो होगा, आप जो ऑनलाइन टेस्ट होगा, सीबीटी टेस्ट होगा, उसके बेसिस पे आपको वन इज टू फाइव के रेशियोज में आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। मतलब अगर हम बात करें मैकेनिकल में से अगर 60 वैकेंसीज है तो total number of candidate interview पर कॉल होगा, अगर आप देखोगे 300 इंटरव्यू पे कॉल होगा। ठीक है, तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं। अगर हम बात करें तो ये सिलेक्शन प्रोसीजर देख लिया, एड एज देख लिया आप लोग, अप्लाई कैसे करना है, इन सभी का सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड होता है, हर एक पीएसयूज में बॉन्ड होती है, सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड है आपको पांच साल का इसके ट्रेनिंग पीरियड के दौरान, ठीक है ना। और क्या इसका पेमेंट होगा, जनरल इंस्ट्रक्शंस क्या है, इन सभी के बारे में आपको यहाँ पर डिटेल में डिस्कशन किया हुआ है और आप इसको पढ़ सकते हैं और वन बाय वन करके आप वहां पर वेबसाइट पर जाके फिल कर सकते हैं। This is the important marks, आपको ये जो मार्क करना है ये इंपॉर्टेंस है, ध्यान दीजिएगा। फॉर्म जो है अगर हम देखें तो फॉर्म अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। फॉर्म का 2 अगस्त से लेकर, मतलब 2 से लेकर 22 अगस्त के बीच अप्लाई कर लेना है। और डेट ऑलरेडी, क्योंकि बहुत फास्ट recruitment हो रहा है, हर एक recruitment आजकल बहुत ज्यादा फास्ट है। अगर आप देखोगे download e admit card online test के लिए 28 अगस्त को रिलीज कर दिया जाएगा एडमिट कार्ड, ठीक है ना। सबसे बड़ी बात जो होगा, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज जो होगा वो पहले ही बता दिया है कि 9 अगस्त से लेकर 11 अगस्त के बीच में होगा, क्योंकि ऑनलाइन है तो डिफरेंट डिफरेंट शिफ्ट में होंगे और डिफरेंट डिफरेंट डेज में होंगे। तो 9 अगस्त से, सॉरी 9 सितंबर से लेकर 11 सितंबर के बीच में कंडक्ट किए जाएंगे, मतलब 9, 10 और 11 तीन दिन एग्जाम होगा, ध्यान दीजिएगा। दूसरी बड़ी बात, रिजल्ट ऑब्वियस सी बात है, रिजल्ट दो दिन के बाद डिक्लेयर कर दिया। देखो बहुत ही फास्ट है, थर्टीन ऑफ सितंबर को रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जा रहा है। और इंटरव्यू कॉल लेटर 18, अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हैं 18 सितंबर को इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा। और आपका इंटरव्यू शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट बैंगलोर में होगा, जो कि 9 अक्टूबर से लेकर 11 अक्टूबर के बीच में होगा, ठीक है ना। डिक्लेयर और प्रोविजनली फाइनल सिलेक्शन आप देख सकते हो, फाइनल सेलेक्टेड कैंडिडेट 13 अक्टूबर को रिलीज कर दिया जाएगा, आप यहां पर डाल सकते हो, बाकी का चीजें आप देख सकते हो। तो गाइस ये गुड न्यूज ये है कि बहुत ही फास्ट recruitment है और आपको बहुत ही जल्द अक्टूबर मतलब 13 अक्टूबर तक इनके फाइनल मेरिट के पीडीएफ में अपना नाम देखना चाहते हो तो अभी से प्रिपरेशन जस्ट एक्सेलरेट कर दीजिए, जी जान लगा के आप प्रिपरेशन कर दो, ठीक है गाइस। सो सेशन को देखने के लिए thank you, good bye and good luck.